Good morning guys, welcome to banking English mania का आज है एक September और एक September के the Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है बैंक रोल्ड। इसका मतलब हो जाएगा सहायता करना या सपोर्ट को कहा जाएगा बैंक रोल्ड। जब किसी की फाइनेंशियली हेल्प की जाती है वो होता है बैंक रोल्ड। जैसे कि गवर्नमेंट के द्वारा किसी कम, कोई कंपनी डूब रही है, फिर उसको एक फाइनेंशियली हेल्प की जाती है, आर्थिक सहायता दी जाती है, वो होता है बैंक रोल्ड। सिनोनिम होंगे इसके सब्सिडाइज्ड, बोस्टर, स्पॉन्सर, ये इसके सिनोनिम होंगे। सब्सिडाइज मीन्स भी क्या होता है, आर्थिक सहायता को कहा जाएगा। जैसे किसानों को दी जाती है सब्सिडी दी जाती है, सब्सिडाइज क्या कहा जाता है उसे वर्ब फॉर्म में, ठीक है। तो ये सब्सिडी एक नाउन है और सब्सिडाइज वर्ब है, ठीक है। बोस्टर होगा किसी को सपोर्ट करना, स्पॉन्सर सपोर्ट करने को कहा जाएगा। एक वर्ड आता है क्या, अंडर राइट, इसका मतलब क्या होता है, इंश्योरेंस को कहा जाएगा या बीमा है जो उससे कहा जाएगा, ठीक है, वो भी फाइनेंशियल हेल्प होती है। हाँ, ग्रब स्टेक होगा, ये भी इसका एक सिनोनिम होगा। एंटोनिम क्या होगा इसका, डिसअप्रूव, डिस्करेज्ड, किसी को डिस्करेज करना या डिसअप्रूव करना किसी को, तो ये इसका एंटोनिम होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, parties are bankrolled by huge companies for political favour. जो पार्टीज हैं उनका सपोर्ट किया जाता है बहुत सारी कंपनियों के द्वारा, किस चीज़ के लिए, पॉलिटिकल फेवर के लिए, राजनीतिक फ़ायदे के लिए। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है हॉकिस। इसका मतलब क्या हो जाएगा, तेज़ तरार या क्विक को कहा जाएगा हॉकिस, या फिर इसका दूसरा मीनिंग क्या होता है, बैली कोच को कहा जाएगा, जो लड़ाकू होता है, ठीक है, होस्टाइल नेचर का होता है, वो होता है हॉकिस। तो यहाँ पे इमेज में दिख रहा होगा आपको हॉकिस भी है, वी एस डोविस, जो नीचे है वो डोविस है, ऊपर क्या है हॉकिस है। तो हॉकिस मीन्स क्या होता है, जो लड़ने को उतारू रहता है होता है हॉकिस, और डोविस जो शांति चाहता है, ठीक है, वो होता है डोविस। वैसे डव क्या होता है, कबूतर को कहा जाएगा डव। तो डोविस जो ये क्या है, वाइट कबूतर है, तो ये शांति का प्रतीक है। और हॉक क्या होता है, बाज को कहा जाएगा। तो बाज कैसा होता है, बहुत ही तेज़ तरार टाइप का होता है, लड़ने को आतुर रहता है, क्योंकि वो कैसा है, मांसाहारी है। तो हॉकिस मतलब क्या है, जो लड़ने को तैयार है, होस्टाइल नेचर का है, बेलिकोज है, ये हो जाएगा। सिनोनिम क्या होंगे इसके, मिलिटेंट, वार लाइक, अनपीसफुल, ये इसके सिनोनिम होंगे जो युद्ध के लिए उतारू हैं। एंटीनिम क्या होगा इसका, डोविस तो हो जाएगा, पीस, पीसेबल होगा, पैसिफिक होगा, नॉन बेलिगरेंट होगा, ये इसके सिनोनिम होंगे। बेलिगरेंट इसका क्या होगा, सिनोनिम होगा, और नॉन बेलिगरेंट इसका एंटीनिम होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, the foreign minister is hawkish on foreign policy. जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, विदेश मंत्री हैं, वो फॉरेन पॉलिसी के लिए काफ़ी आक्रामक हैं। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है दो। इसका मतलब क्या हो जाएगा, पिघलना या मेल्ट को कहा जाएगा दो। जैसे इमेज में दिख रहा होगा ये बर्फ़ क्या हो रही है, पिघल रही है, ठीक है। तो ये होता है जो क्या हो रहा हो, वार्म हो रहा हो, लिक्विफाई हो रहा हो, अनफ्रीज हो रहा हो, वो होता है दो, ठीक है।
सिनोनिम होंगे इसके डिफ्रॉस्ट, डिसॉल्व, सोफन, ये इसके सिनोनिम होंगे। सोफन मतलब कोमल को कहा जाएगा, डिसॉल्व घुलने को कहा जाएगा, डिफ्रॉस्ट मतलब पिघलना, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। आ, फ्यूज होगा, फ्यूज, फ्यूज में वैसे दो मीनिंग देता है, एक तो क्या होगा इसका मीनिंग जोड़ने को कहा जाएगा और दूसरा क्या है पिघलना, ठीक है। लिक्विफाई होगा, ये भी इसका एक सिनोनिम है। डेलिक्विस होगा, ये इसका मतलब क्या होता है पिघलने को कहा जाएगा, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। एंटीनिम क्या होगा इसका, फ्रीज, जो फ्रीज हो रहा हो, चिल हो रहा हो, हार्डन, स्टीफन, सॉलिडिफाई और कंजील, ये इसके सिनोनिम होंगे। कंजील मीन्स भी क्या होता है, कठोर होना या फिर जमने को कहा जाएगा कंजील, ठीक है। एग्जाम्पल होगा इसका, salt is used to thaw ice, जो नमक है वो आइस को पिघलाने में यूज किया जाता है, तो ये हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। तो गाइस अगला वर्ड है फ्लिप। इसका मतलब क्या हो जाएगा, प्रोत्साहन या मोटिवेशन को कहा जाएगा फ्लिप। जैसे इमेज में दिख रहा होगा चुटकी मारने को भी कहा जाता है फ्लिप, ठीक है। किसी को चुटकी मारकर क्या प्रोत्साहित किया जा रहा है कि तुम कुछ कर सकते हो, ठीक है। हल्का सा पुशअप किया जा रहा है, उसे पुश दिया जा रहा है, धक्का दिया जा रहा है, ये होता है फ्लिप, किसी को बूस्ट करना। सिनोनिम होंगे इसके स्टिमुलस, इंसाइटमेंट, पुश, ये इसके सिनोनिम होंगे। इंसाइटमेंट में क्या होता है, उकसाने को कहा जाएगा। स्टिमुलस प्रोत्साहन करना, बूस्ट होगा प्रोत्साहन करना, स्पर, प्रॉड, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। जेस्ट, गॉड, इनका मतलब क्या होता है, प्रोत्साहन करना, एनकरेज करना, ये इसके सिनोनिम होंगे। एंटोनिम होंगे इसके fag, wears out, discourage, depressed, ये इसके एंटोनिम होंगे। फैग मीन्स क्या होता है, थकान को कहा जाएगा, जो आपको थका दे। एक तरफ आपको कोई चीज़ प्रोत्साहित कर रही है, उत्साहित कर रही है, और दूसरी तरफ आपको वेयर्स आउट कर रही है या फैग कर रही है, थकाने को कहा जाएगा, ठीक है। तो ये इसके एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, the news gave a tremendous fillip to business. जो न्यूज़ है उसने बिजनेस को एक ज़बरदस्त प्रोत्साहन दिया, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है एसेस्ड। इसका मतलब क्या हो जाएगा, आंकलन करना या फिर एनालाइज करने को कहा जाएगा एसेस। इसके सिनोनिम होंगे इवेलुएट, अप्रेज, मेजर, ये इसके सिनोनिम होंगे। मेजर मतलब मापना, अप्रेज आंकलन करने को कहा जाएगा। एक और वर्ड होता है अप्राइज, तो इससे कंफ्यूज मत करना, A double P R I S E. इसका मतलब क्या होता है, किसी को अवगत कराना या आगाह करने को कहा जाएगा अप्राइज, ठीक है, A double P R I S E. तो ध्यान देना इस पर। इसके कुछ और सिनोनिम हैं जैसे डिटरमाइन करना, गेज करना, गेज में क्या होता है, मापने को कहा जाएगा। और क्या होता है, एस्टिमेट होगा, इवेलुएट होगा, चेक आउट होगा, कंप्यूट, और क्या था, आई अप होता है। आई अप मीन्स भी क्या होता है, किसी पर आंकलन करना, ध्यान देना।
वे अप होता है, आकलन करने को आ जाएगा कि इसका वेट कितना है, ठीक है, ये होता है वे अप। सरकमस्पेक्ट होता है, सरकम मीन्स क्या होता है, चारों तरफ, स्पेक्ट मतलब देखना, तो संभल कर चलने को कहा जाएगा सरकमस्पेक्ट या ध्यान दे देकर चलना को, ठीक है। तो ये इसके सिनोनिम होंगे। एंटीनिम क्या होगा इसका, इग्नोर करना, नेगलेक्ट करना, ठीक है, डिसरिगार्ड करना, ओवरलुक करना, नजर नज़रअंदाज को कहा जाएगा, तो ये इसके एंटीनिम हो गए। एग्जाम्पल होगा इसका, we need to assess the impact on climate change. Climate change पर या जलवायु परिवर्तन पर आ, हमें जलवायु परिवर्तन पर प्रभाव का आकलन करने की आवश्यकता है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है फोरे, इसका मतलब क्या हो जाएगा, आक्रमण या अटैक को कहा जाएगा फोरे। आ, किसी पर जब आप आक्रमण करो, धावा बोलो, वो होता है फोरे। इसका एक और मीनिंग होता है, वो क्या होता है, प्रारंभिक प्रयास या शुरुआती, जब आप किसी चीज़ की शुरुआत करते हो उससे भी कहा जाता है फोरे, ठीक है, तो ध्यान देना। सिनोनिम होंगे इसके रेड, इनकर्सन, इन्वेजन, ये इसके सिनोनिम होंगे। किसी पर आक्रमण करने को कहा जाएगा इन्वेजन, इनकर्सन। और रेड मतलब भी क्या होता है, कहीं पे दखल अंदाजी डालना या फिर ज़बरदस्ती घुसना, ये होता है रेड, ठीक है। जैसे पुलिस करती है, रेड मारती है कहीं पे, तो ये होता है। एक वर्ड होता है सैली, इसका मतलब क्या होता है, धावा बोलना या प्रयास को भी कहा जाता है सैली। सूप होगा, इसका मतलब क्या होता है, धावा बोलना। सॉटी, सॉटी मीन्स भी क्या होता है, धावा बोलना या फिर प्रयास को भी कहा जाता है सॉटी। इनरोड आक्रमण करना, एसॉल्ट, ठीक है, धावा बोलने को कहा जाएगा, तो ये इसके सिनोनिम होंगे। एंटीनिम क्या होगा, अब्सटेंशन, बचने को कहा जाएगा। आइडलनेस जो क्या है, निष्क्रिय टाइप का है, लेजी टाइप का, लेजीनेस, ये इसके एंटीनिम होंगे, ठीक है। एक तरफ आप प्रयास कर रहे हो, क्योंकि आपका प्रयास को भी कहा जाता है फोरे, जो आपका प्रारंभिक प्रयास होता है। जैसे एग्जाम्पल है, she made her first forays into politics, उसने राजनीतिक में अपना पहला कदम रखा, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइस अगला वर्ड है प्यूसेंट, इसका मतलब हो जाएगा शक्तिशाली, पावरफुल को कहा जाएगा प्यूसेंट, जो शक्तिशाली है। सिनोनिम होंगे इसके पोटेंट, इन्फ्लुएंशियल, स्ट्रॉन्ग, ये इसके सिनोनिम होंगे। पोटेंट मीन्स क्या होता है, शक्तिशाली, और ओमनीपोटेंट जो सर्वशक्तिमान है, जिससे क्या बोला जाता है, भगवान को कहा जाता है वो सर्वशक्तिमान है, ओमनीपोटेंट है वो। ऑल माइटी भी बोला जाता है, ठीक है। तो माइटी भी क्या होता है, शक्तिशाली को कहा जाएगा, तो माइटी भी इसका एक सिनोनिम होगा। फर्मिडेबल होगा, शक्ति जो क्या है, भयंकर है, दुर्जय है, जिसको हराना मुश्किल है, ठीक है, तो ये होता है। एंटीनिम क्या होगा इसका, Impotent, feeble, powerless, weak, frail, ये इसके सिनोनिम होंगे। फ्रेल मीन्स होता है कमज़ोर, इंपोर्टेंट मीन्स क्या होता है, जो नपुंसक है, ठीक है, फीबल कमज़ोर को कहा जाएगा, तो ये इसके सिनोनिम होंगे, ये एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, the young man has a puissant body, जो यंग मैन है उसके पास एक शक्तिशाली बॉडी है या ज़बरदस्त बॉडी है, तो ये हो जाएगा। अगला वर्ड है क्वाफ, इसका मतलब हो जाएगा खूब पीना, ड्रिंक को कहा जाएगा क्वाफ, जैसे इमेज में दिख रहा होगा, she quaffed whole bottle of whisky, उसने पूरी बोतल को गटक लिया, ठीक है, तो ये होता है क्वाफ मतलब खूब पीना, ड्रिंक करना। सिनोनिम होंगे इसके गल्प, इम्बाइब, गजल, ये इसके सिनोनिम होंगे। गजल मतलब गटकना, गल्प में से भी क्या होता है, गटक गटक करके पीना, ठीक है। स्विग होगा, इसका मतलब क्या होता है, गटकने को कहा जाएगा। स्वेलो निगलने को कहा जाएगा, तो ये क्या है, इसके सिनोनिम है। एंटोनिम क्या होगा, अब्सटेन, इजेक्ट, रेज, एसेंट, ये इसके सिनोनिम होंगे। एब्सटेन मतलब क्या होता है, बचना, यह पीने से बचना या कोई कोई सिगरेट पी रहा है उससे बचना, तो ये हर जगह यूज होता है, किसी भी चीज़ पीने से, खाने से, इन सब चीज़ों से बचने को कहा जाएगा एब्सटेन, या कोई बैड हैबिट है उससे बचने को कहा जाएगा एब्सटेन, तो ये सब जगह यूज होता है। इजेक्ट में क्या होता है, बाहर निकालना। रेज, अब रेज भी है इसमें, क्योंकि जब आप पानी पीते हो तो क्या होता है, डाउन को जाता है, तो डाउन भी इसका एक सिनोनिम है, तो जब डाउन सिनोनिम है इसका तो रेज क्या होगा इसका, एंटोनिम होगा। एसेंड क्या होगा इसका, एंटोनिम होगा, ठीक है, तो ध्यान देना। एग्जाम्पल होगा इसका, they spent the evening quaffing champagne, उन्होंने अपनी शाम शैम्पेन पीकर बिताई, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है सप्लांट, इसका मतलब क्या हो जाएगा, हटाना, रिप्लेस को कहा जाएगा सप्लांट। जब आप किसी चीज़ को क्या कर दो, डिस्प्लेस कर दो या रिप्लेस कर दो, जैसे इमेज में दिख रहा होगा, ये जो ओल्ड फ़ोन है इसको एंड्रॉयड ने या जो नया फ़ोन है आजकल इसने जो है मोबाइल फ़ोन ने रिप्लेस कर दिया है ये टेलीफोन वाले फ़ोन को, ठीक है। तो ये होता है सप्लांट, किसी चीज़ को रिप्लेस करना, अनसीट करना या टेक द प्लेस ऑफ को कहा जाएगा सप्लांट। सिनोनिम होंगे इसके डिस्प्लांट, सुपरसीड, आउस्ट, ये इसके सिनोनिम होंगे। आउस्ट मतलब बाहर निकालना, ठीक है। एक फ्रेज है टेक ओवर, ये भी इसका एक सिनोनिम होगा, इस तरह किसी की जगह लेने को कहा जाएगा। ओवरथ्रो होगा, बाहर फेंकने को कहा जाएगा। एंटोनिम क्या होगा इसका, गिव इन, किसी के सामने झुक जाना, ठीक है, उसे कहा जाता है गिव इन। प्रीसीड होगा जो पहले का है, हाँ, होल्ड होगा, कीप होगा, ये इसके एंटोनिम होंगे। हाँ, गिव इन क्यों है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, अगर किसी को आप ओवरथ्रो कर रहे हो, बाहर फेंक रहे हो, तो मतलब क्या है, आप लड़ रहे हो, और गिव इन मतलब समर्पण करना, ठीक है, इसलिए इसका ये एंटोनिम है। प्रीसीड जो पहले का है, होल्ड जो बना हुआ है, होल्ड अप करना।
कीप वही बना हुआ है। तो ये इसके एंटोनिम है। एग्जाम्पल होगा इसका, he easily supplanted his rival. उसने बहुत ही आसानी से अपने राइवल या अपने दुश्मनों को हटा दिया, रिप्लेस कर दिया या ओवरथ्रो कर दिया। तो ये इसके एग्जाम्पल हो जाएगा। बढ़ते हैं आगे। तो गाइज आज की पहली ईडियम है हैम फिस्टेड। इसका मतलब क्या हो जाएगा? इनकम्पिटेंट और अनस्किलफुल को कहा जाएगा हैम फिस्टेड। मतलब क्या है, जो अनस्किलफुल है, जिसके अंदर कोई स्किल नहीं है। जैसे कि इमेज में दिख रहा होगा, अगर किसी के हैंड इस तरीके से हो जाए, ठीक है, उसके पास कोई अंगुलियाँ नहीं है, क्या ये बंदा लिख पाएगा कभी? नहीं लिख पाएगा। तो जो लिख नहीं पाएगा, क्या उसके अंदर कभी स्किल आएगी? नहीं आ सकती। वो कैसा रहेगा? हमेशा अनस्किलफुल रहेगा, इनकम्पिटेंट रहेगा, ठीक है। असफल इंसान को कहा जाएगा हेम फिस्टेड। जैसे एग्जाम्पल है, they made several ham fisted attempts to spy on her. उन्होंने उसकी जासूसी करने के लिए कई आ, असफल प्रयास किए, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगली ईडियम है ब्रेक द बैंक. अगर आप बैंक को तोड़ रहे हो, इसका मतलब क्या हो जाएगा? एक्सपेंसिव। कोई चीज़ अगर एक्सपेंसिव है तो उसका मतलब हो जाएगा ब्रेक द बैंक. मतलब क्या है, कोई चीज़ इतनी एक्सपेंसिव है कि उसके लिए आपको अपना बैंक तोड़ना पड़ रहा है, ठीक है। जैसे पीगी बैंक होता है, उसको तोड़ते हो आप, ब्रेक द बैंक. क्यों तोड़ते हो? क्योंकि आपको कोई चीज़ इतनी महंगी हो गई कि आपको अपना पीगी बैंक भी तोड़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये होता है। आ, जैसे एग्जांपल है, we can't afford afford this apartment, it would break the bank. हम जो है इस अपार्टमेंट को अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि ये क्या है, बहुत ही एक्सपेंसिव है, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगली फ्रेज है वीड आउट। इसका मतलब हो जाएगा रिमूव एन इन्फीरियर और अनवांटेड कंपोनेंट। जो बेकार चीज़ें हैं उनको बाहर निकालने को कहा जाएगा वीड आउट, या जो किसी काम के नहीं है उनको बाहर फेंकने को कहा जाएगा वीड आउट। जैसे एग्जाम्पल है, we must raise the level of research and weed out the poorest work. हमें जो है अपनी जो रिसर्च है उसका जो लेवल है वो बढ़ाने की आवश्यकता है, उसे बढ़ाना चाहिए, और जो पुअरेस्ट वर्क है, जो बेकार है, उसको क्या है, बाहर फेंकना चाहिए, ठीक है। तो ये मीनिंग दिया जा रहा है। या फिर जैसे कंपनी होती है वो भी वीड आउट करती है किनको, जो बेकार कर्मचारी होते हैं, जो किसी काम के नहीं होते हैं, अनस्किल्ड जो लोग होते हैं, तो यहाँ पे भी आप यूज कर सकते हो। अगली फ्रेज है वाइल अवे। इसका मतलब क्या हो जाएगा, spend time doing something pleasant and easy. मतलब क्या है कि किसी के जो अच्छे पल होते हैं, ठीक है, उन्हें बिताने को कहा जाएगा वाइल अवे, ठीक है। आप अपने अच्छे पल कहाँ बिताते हो, कैसे बिताते हो, वो होता है वाइल अवे। जैसे एग्जांपल है, they while away many afternoons on the beach. उन्होंने जो है अपने जो अच्छे पल हैं वो, या जो अच्छे पल हैं आफ्टरनून्स के, मैनी आफ्टरनून्स के, वो बीच पर बिताए, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइज आज का रूट वर्ड है कैको। इसका मतलब क्या हो जाएगा, बैड, बेकार को कहा जाएगा कैको। अब देखते हैं इससे रिलेटेड वर्ड वर्ड जैसे कैकोग्राफी, ग्राफी मीन्स क्या होता है? लिखना। तो कैकोग्राफी मतलब बैड हैंड राइटिंग और स्पेलिंग, बुरी लिखावट को कहा जाएगा कैकोग्राफी। वैसे कैकोफोनी, फोनी मीन्स क्या होता है? आवाज़ को कहा जाएगा। तो जो आ, बेकार आवाज़ है उसे कहा जाएगा cacophony. An unpleasant mixture of loud sounds, कोलाहल को कहा जाएगा कैकोफोनी। वैसे कैको डीमन, इसका मतलब क्या हो जाएगा? एन एविल स्पिरिट और डेविल, शैतान को कहा जाएगा कैको डीमन। वैसे कैको डेंटल, डेंटल मीन्स क्या होता है? टीथ को कहा जाएगा, दांतों को कहा जाएगा। तो बैडली पोजिशनड टीथ को कहा जाएगा कैको डेंटल, जिसकी जो दांत हैं वो कैसे होते हैं? टेढ़े मेढ़े टाइप के होते हैं, ठीक है, सही ढंग से पोजिशनड नहीं है, तो वो होता है कैको डेंटल। और कैकोडर्मिया, इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसकी बैड स्किन, डर्मिया मतलब स्किन को कहा जाएगा, तो जिसकी बेकार स्किन है वो हो जाएगा कैकोडर्मिया। कैकेप्टिस्ट, इसका मतलब क्या हो जाएगा? बैड और मिस्टेकन प्रोनाउंसिएशन, जिसकी प्रोनाउंसिएशन क्या हो, बहुत बेकार हो, ठीक है, गलत हो, वो होता है कैकेप्टिस्ट, ठीक है, तो ये हो जाएगा। आ, तो गाइज बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइज ये क्विज थी जो आपको सॉल्व करनी थी। क्या था? The teacher said that Ajay was capable of doing more better work. तो इसमें आपको एरर फाइंड करनी थी, तो इसमें एरर वैसे आपको पता लग गया होगा, यहाँ पे मोर बेटर एक साथ आ गया है, ठीक है, दोनों ही क्या है, कंपेरेटिव डिग्री है और डबल कंपेरेटिव डिग्री एक साथ नहीं आ सकती, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे मोर को हटाना पड़ेगा और इसके जगह हम कुछ और यूज कर सकते हैं। अगर कहीं पे कंपेरेटिव ऑलरेडी आ गया है तो उसके जगह हम लगा सकते हैं मच लगा सकते हैं, वेरी मच लगा सकते हैं, far can be also used, ठीक है। जैसे नीचे एग्जांपल है यहाँ पे, आ, क्या है, ही इज़ फार बेटर। अब यहाँ पे दीज डेज वो जो है इन दोनों काफ़ी अच्छा कर रहा है, तो यहाँ पे बेटर के साथ क्या आ गया, फार आ गया, ठीक है। वैसे ही क्या है, he is much better these days, तो यहाँ पे मच भी यूज हो सकता है, ठीक है। तो ऊपर भी हमने क्या करना था, यहाँ पे मोर की जगह मच लगाना था, तो ये इस हिसाब से सही हो जाएगा। तो गाइज बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइज ये वर्ड हैं कैपिटल और कैपिटल, इन दोनों में क्या अंतर है? प्रोनाउंसिएशन सेम है, डिफरेंस क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और दूसरा क्या है, unless aid arrives within the next few weeks thousands are starving. इसमें आपको एरर फाइंड करनी है, कहाँ पे है ये भी आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।